नमस्ते traders, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। चलिए देख लेते हैं Bank Nifty ने आज कैसे किस हिसाब से कामकाज किया, कहाँ कहाँ क्या क्या price action बन रहा था और यहाँ पर हमारे सीखने लायक कौन सारी बातें थी। <coughs> तो ये हमारे सामने Bank Nifty का फाइव मिनट का चार्ट मैंने ओपन कर रखा है। यहाँ पे आप देखोगे हमें ओपनिंग इस लेवल के आसपास मिली थी, मतलब थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग मिली थी, मतलब ऑलमोस्ट फ्लैट ही था। और उसके बाद इस पूरे जोन में मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल हो गया था। अगर आज आपने मेरी जो प्री मार्केट prediction थी वो देखी थी तो मैंने यही कहा था कि अगर मार्केट में एक डिप लगता है तो डिप के बाद मैं सेलिंग का प्लानिंग नहीं करूँगा इस लेवल के कहीं इसके नीचे, मतलब बेसिकली इसके नीचे इसके नीचे मैं सेलिंग एग्रेसिवली प्लान नहीं करूँगा। बट एक डिप लगने के बाद मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो मैं बाइंग प्लान करूँगा। तो मॉर्निंग के टाइम मैंने वही किया था। मार्केट में एक मिनट में आप देखोगे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा था। फिर जब यहाँ पे ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया, यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा था, तो यहाँ कहने यहाँ कहीं मैंने बाइंग की एक पोजीशन बनाई थी और फिर मैं यहाँ पर उसको ऊपर कहीं तक लेके आया था। तो मॉर्निंग में एक ट्रेड, ये काफ़ी सिंपल ट्रेड था, भले ही इस जगह पे थोड़ी वॉलेटिलिटी थी। तो अगर यहाँ पे आपने कॉल बाई किया होगा और हो सकता है इस रेड कैंडल में इस रेड कैंडल में आपका एसएल हिट हो गया होगा, तो इससे कुछ ख़राब नहीं मानना चाहिए। यहाँ पे पहली बात तो आप ये कर सकते हो कि अगर यहाँ कहीं बाइंग करें तो थोड़ा सेफ एसएल लगाए। जब मार्केट ज़्यादा वॉलेटाइल लगता है तो उस टाइम अपनी क्वांटिटी को रिड्यूस कर देना चाहिए और अपने स्टॉप लॉस को थोड़ा बड़ा रख लेना चाहिए, ताकि वो एक सेफ क्राइटेरिया में आ जाए कि अच्छा चलो नब्बे पॉइंट सौ पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस लगा देता हूँ, इतना मार्केट वॉलेटिलिटी हो सकता है, इतना मेरा एसएल हिट नहीं करेगा, तो नब्बे सौ एक सौ दस पॉइंट के आसपास लगा सकते हो। बट अगर क्वांटिटी आप रिड्यूस कर रहे हो तो ही, अगर सेम क्वांटिटी में इतना बड़ा स्टॉप लॉस लगाते हैं आप तो ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस होता है। बाकी अगर आपकी बाइंग इस लास्ट वाले लेग में हुई होगी तो तो सही है। तो यहाँ पे प्योर लक था, अगर मैं यहाँ कहीं बाइंग करता तो मेरा ऐसा हो सकता है कि मैं यहाँ पे अपनी कुछ क्वांटिटी एग्जिट कर देता लॉस में ही, कुछ होल्ड करके रखता कि मे बी टर्न अराउंड करे। तो इसीलिए इस वाले जोन में थोड़ा मार्केट वोलेटाइल हो गया था, उसके बाद मार्केट फिर निकलता और अच्छा खासा एक रैली देता है। उसके बाद अब देखोगे दिन भर मार्केट एक सौ डेढ़ सौ पॉइंट के रेंज में ही रह गया, यानी अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा साइडवेज नेचर हो गया मार्केट का। मार्केट अचानक ट्रेंड करते करते अब साइडवेज हो चुका है और ये रियलाइज़ करना ज़रूरी है कि मार्केट्स में अभी कुछ दिन तक बड़े टारगेट्स नहीं मिल सकेंगे। देखो इतना अच्छा रेंज ब्रेकआउट हुआ था, आज बड़े टारगेट्स मिलने चाहिए थे, बट क्यों नहीं आ रहे? क्योंकि ऊपर प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, जितना ऊपर जा रहा है उतना प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है, तो ऊपर मार्केट उतना फ्रीली मूव नहीं कर पा रहा है। और बायर्स मतलब सेंटीमेंट इतना अच्छा है, न्यूज़ इतना न्यूज़ फ्लो पॉजिटिव है, तो मार्केट ज़्यादा गिर भी नहीं पा रहा है। तो साइडवेज ही नेचर एक्सपेक्ट करे, बाकी बड़ी मूव मिलेगी तो फिर उसको भी कैप्चर कर लेंगे, बट एक्सपेक्टेशन साइडवेज की रखनी अभी ज़्यादा सही है। आप यहाँ पे देखोगे मार्केट ऊपर गया, फिर यहाँ पे होल्ड किया, यहाँ पे एक अच्छी खासी रेंज बन रही थी, बट रेंज का ब्रेकडाउन हुआ तो, तो फिर इसी लेवल पे सपोर्ट लेके जहाँ से मार्केट निकला था फिर ऊपर की तरफ गया और यहाँ होल्ड कर रहा था। और फिर मतलब फाइनली यहाँ पर एक मोमेंट आया था जहाँ पे हमें एक ब्रेकआउट ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पे आपको याद है मैंने Telegram पे आज पोस्ट किया था कि ब्रेकआउट आने से पहले ही यहाँ पर कि Bank Nifty ट्रैप जोन में है, प्लीज़ जो ऊपर साइड का ब्रेकआउट है उसको कॉशियसली ट्रेड करिएगा। कॉशियसली ट्रेड मतलब मार्केट निकल जाए, रिटेस्ट करे, मतलब जब आप मार्केट को कंफर्मेशन दे दे आपको तो ही आपको यहाँ पर ट्रेड लेना है। और फाइनली होता क्या, आप देखो यहाँ पर मार्केट ब्रेकआउट करता है और उसके बाद फिर हमें फेक ब्रेकआउट के बाद एक डाउनफॉल देखने को मिलता है। मैं आपको चार्ट में दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला था, मार्केट ऑलमोस्ट सस्टेन भी कर रहा था, बट उसके बाद फिर मार्केट में यहाँ डाउनफॉल देखने को मिलता है। तो मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा था पता है, यहाँ पे आप देखो ये ट्रेंड लाइन थी, तो मैं ये वाला मूव तो था कि अच्छा ये वाला मूव चलो ऊपर ट्रैप करके आ रहा है, नीचे आ रहा है, तो यहाँ मैंने एक पुट भी बाई किया होता है, इस जगह में एक इनसाइड कैंडल बनी थी तो मैंने एक पुट भी बाई किया था। लेकिन मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि हो सकता है आज मार्केट में ये प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी बड़ी आ जाए और ये डे लो के आसपास कहीं तक पहुंच जाए, ये मेरी एक्सपेक्टेशन थी। बट मार्केट यहाँ पे आता है और यहीं पे फिर वोलेटाइल हो जाता है। तो ये जो पुट साइड वाला ट्रेड था ना, उसमें भी मुझे बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं मिल पाया। यहाँ पे आया, ऊपर गया, नीचे गया, जब यहाँ पे दोबारा हैमर बनाने लगा ना तो इस जगह मैंने एग्जिट कर दिया। तो कुल मिला जुला के ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट पुट साइड में भी मुझे देखने नहीं मिला। मतलब मेरे जो एक्सपेक्टेशन थी मार्केट उसके हिसाब से पूरे तरीके से मूव नहीं किया। बट यहाँ पे मैं अग्रेसिव एंट्री करने की सोच रहा था इस जोन में कि अगर यहाँ पे चलो ट्रैप होगा तो यहाँ पर भी मैं एंट्री ले सकता था, बट मैं सोचा नहीं एग्रेसिव नहीं जाते हैं इस जगह पर। क्यों एग्रेसिव नहीं जाते हैं? क्योंकि मार्केट पॉजिटिव है और आप देखोगे कोई भी प्रीवियस लो ब्रेक नहीं हुआ है। तो जब ट्रेंड अपसाइड का है तो डाउन साइड में अग्रेसिव प्ले नहीं कर सकते, हो सकता है दोबारा यहाँ सपोर्ट लेके ऊपर चले जाए। तो जब ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट है तो यहाँ मैंने बिना रिटेस्ट के एग्रेसिव एंट्री की थी। बाद में मार्केट गया भी रिटेस्ट करने, तो ये वेट कर रहा था मैं इस पूरे जोन में और यहाँ कहीं आके पोजीशन मैंने एग्जिट की और उसका लास्ट आवर्स में पूरा मार्केट यहाँ पर वोलेटाइल हो गया। वोलेटाइल आप देख रहे हो, ये वोलेटाइल हो भी रहा है तो कहाँ से लेके बयालीस हज़ार छः सौ और नीचे बयालीस हज़ार चार सौ, मतलब 200 पॉइंट के रेंज में मार्केट इतना ज़्यादा ऊपर नीचे कर जा रहा है कि हमारा स्टॉप लॉस हिट करवा दे रहा है। बाकी मूवमेंट कोई बहुत बड़ी मूवमेंट नहीं आ रही है। तो एक, एक चीज़ होता है कि मार्केट का जो नेचर है वो साइडवेज हो जा रहा है। साइडवेज मतलब क्या होता है कि जो डेली रेंज आपकी बनेगी ना वो स्मॉल बनेगी, मार्केट डेली बड़ी रेंज नहीं बनाएगा। बट मार्केट में वोलेटिलिटी इंक्रीज हो रही है, इसका मतलब क्या है कि इस छोटे से रेंज में ही ना आपको बहुत बार अनएक्सपेक्टेड price action देखने को मिलेगा। मतलब मार्केट कहीं भी ट्रैपिंग कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, वो सारी चीज़ देखने को मिलेगी। तो सॉल्यूशन क्या है इसका? इसका केवल एक सॉल्यूशन है जो सबसे अच्छा है, वो है पेशेंस। मार्केट में शांति से बैठे रहिए और अपना सेटअप बनने दीजिए, दिन में एक दो ट्रेड मिल गया, शांत रहिए यहाँ पे। अगर आप पेशेंस नहीं रखोगे तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ओवर ट्रेडिंग करेंगे और ओवर ट्रेडिंग ऐसे सिचुएशंस में तो पक्का लॉस देने वाली है। अगर आप ट्रेंडिंग मार्केट में ओवर ट्रेडिंग करते हो तो आपका प्रॉफिट इंक्रीज होते जाता है, एडअप होते जाता है। बट अगर आप ऐसे मार्केट्स में ओवर ट्रेडिंग करते हैं तो केवल वो केवल लॉस ही दे सकता है आपको, क्योंकि यहाँ पे बहुत टाइम मार्केट अनप्रेडिक्टेबल बिहेव करेगा। तो इसीलिए कम ट्रेड ले, जहाँ कॉन्फिडेंस आए वहीं पर ट्रेड ले और अपने आप से खुद ही कोशिश करें कि मैं ज़्यादा ट्रेड यहाँ पर नहीं करूँगा। तो अब कल के लिए देख लेते हैं, इसको मैं डिलीट करता हूँ कि कल क्या-क्या हो सकता है यहाँ पे। तो कल आप देखोगे नीचे के लेवल से मैंने जो नोटिस किया अभी तक कि बहुत सारी ट्रेंड लाइंस आ रही हैं, तो इन ट्रेंड लाइंस को मार्क ज़रूर कर लीजिएगा कि मतलब ये सारी ट्रेंड लाइंस पे मार्केट कैसे बिहेव करता है। और जितना अभी मैंने देखा कि थोड़ा सा गैप डाउन ओपन हो सकता है, तो गैप डाउन ओपन होने के बाद अगर सेलिंग आता है ना तो ये सारे लेवल्स पड़े हुए हैं, यहाँ भी आ सकता है, थोड़ा नीचे और भी जा सकता है। मार्केट जब भी बिहेवियर मार्केट का ऐसे वाला होता है, तो जब भी प्रीवियस हाई ब्रेक होता है ना, थोड़ा देर रैली करने के बाद एक रिट्रेसमेंट आता है। तो हम यहाँ पे ये मान लेते हैं कि मार्केट का ये जो प्रीवियस हाई था बयालीस हज़ार चार सौ का, अब ये ब्रेक हो गया यहाँ से, जो ये प्रीवियस हाई था। अगर मान लेते हैं ये बयालीस चार सौ का, जो बयालीस चार सौ का लेवल था शायद, ये ब्रेक हो गया। तो अब इसको ब्रेक करने के बाद ये ऊपर थोड़ा जा चुका है, तो अब एक रिट्रेसमेंट भी आएगा। तो ऐसा नहीं है कि मार्केट यहीं से चलते जाएगा, वो रिट्रेसमेंट कब आता है इसके बारे में कह पाना मुश्किल है, बट price action के हिसाब से यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट आ सकता है। तो डाउन साइड के लिए भी रेडी रहिए, और अगर नीचे आता है तो लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करनी है आपको कि किस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, किस लेवल पे रेजिस्टेंस ले रहा है, वो आपको ध्यान रखना है। बाकी अगर ऊपर जाता है तो फिर हमें रुक के ट्रेड करना पड़ेगा, थोड़ा संभल के ट्रेड करना पड़ेगा, बड़े शार्प मूवमेंट्स नहीं आएंगे ऊपर की तरफ। इन बातों का हमें यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी अगर आप निफ्टी का price action देखेंगे तो निफ्टी भी यहाँ पे पूरा तरीके, मतलब आप देख रहे हो कैसे एक बड़ा गैप अप होता है और यहाँ पे आके एक रुक सा गया मार्केट ऊपर की तरफ। तो इसको आप बोल सकते हो कि ऊपर तैर रहा है मार्केट या क्लाउड की तरह ऊपर यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे अगर डाउनफॉल आता है इस लेवल का, तो आपको पहली बात मैं ये आपको पहले ही अलर्ट कर दे रहा हूँ कि ये जो गिरेगा ना तो इतना आसानी से नहीं गिरेगा, ये एक दो बार यहाँ पे ऊपर नीचे करेगा फिर ही यहाँ से गिरने वाला है। अगर यहाँ पे डायरेक्टली आपको यहाँ से गिरते हुए मार्केट आए तो आप मानिए फिर ये ऊपर उठने वाला है, बट अगर यहाँ पे रुक के थोड़ा ऊपर नीचे करके फिर गिरता है ना, तो फिर इस जगह मतलब यहाँ पे कंसोलिडेशन हो और उस कंसोलिडेशन एक दिन का भी हो सकता है, फिर गिरे तो आप यहाँ के यहाँ के लेवल्स एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाकी इसके पास ऊपर जगह बचा हुआ है, इसका जो हाई है वो एटीन हंड्रेड सिक्स हंड्रेड के आसपास है, एटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास, तो हो सकता है थोड़ा अपसाइड रैली के बाद रिट्रेसमेंट दिखा है, बट eighteen hundred six hundred, eighteen thousand six hundred के आसपास एक रिट्रेसमेंट तो आना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि आप Bank Nifty को भी देखोगे वो भी ऑल टाइम हाई से एक बार रिट्रेस किया तो फिर अगली बार उसने ऑल टाइम हाई को ब्रेक किया। तो एक दो तीन दिन चार दिन का रिट्रेसमेंट पेंडिंग है निफ्टी में, हो सकता है वो ऊपर के लेवल से आए या फिर यहीं से मार्केट में हमें देखने को मिल सकता है। रिट्रेसमेंट पहचानने का एक सबसे अच्छा तरीका ये है, मैं आपको बताऊं कि किसी दिन अगर गैप डाउन ओपनिंग मिले और गैप डाउन ओपनिंग के बाद मार्केट शार्पली नीचे की तरफ आने लगे, जैसे आज के दिन में होल्ड कर रहा था Bank Nifty देखोगे, निफ्टी देखोगे, यहाँ से घूम गया तो घूमे ना, यहाँ पे एक दो और ऐसी रेड कैंडल बना के और लेवल्स टूटने लगे, तो आप सोचो एक ट्रेंडिंग दिन मिल सकता है आपको नीचे की तरफ, क्योंकि यहाँ पे लोग तब पैनिक होना स्टार्ट होंगे। अगर गैप डाउन के बाद नीचे आने लगे तो पैनिक होंगे। बाकी जब मार्केट अच्छा अप ट्रेंड में रहता है ना तो गैप डाउन के बाद जनरली कोशिश करते हैं इसको दोबारा ऊपर लेके चले जाए, तो वो पैनिक सिचुएशन क्रिएट नहीं होता है। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा और I hope आपको शॉर्ट्स वीडियो से भी थोड़ा हेल्प मिल रही होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी कल एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आने वाला है, आप सभी को जैसे पता ही होगा बैच फाइव लॉन्च होने वाला है कल हमारा, तो उसके बारे में कल ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे, अभी रहने देते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।